d.el.ed और b.ed ये दो ऐसा कोर्स है जो कि आज सब कोई करना चाह रहा है, लेकिन ये अंतर आप लोग को नहीं पता है कि क्या d.el.ed करने से क्या क्या फायदा मिलेगा, b.ed करने का क्या फायदा हो सकता है, किसमें जल्दी आपका नौकरी लग सकता है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो आया है उसके अनुसार किसको ज्यादा फायदा मिलेगा। आइए इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, एक भी कंफ्यूजन आपका नहीं रहेगा इस पूरे वीडियो में। हम आप लोग ये सोच रहे हैं कि सिक्स टू टेन का शिक्षक बन जाएंगे ना तो बहुत सैलरी मिलेगा, इलेवन ट्वेल्व का बन जाएंगे ना तो छियालीस से अड़तालीस हजार मिलेगा, इतना सैलरी मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। योग्यता है आप में? योग्यता अगर नहीं है तो कैसे बन जाइएगा? साल का b.ed होगा। प्राइवेट कॉलेज आपसे मांगेगा दो लाख रुपया, अब दो लाख दस हजार भी मांग सकता है, एक नब्बे भी मांग सकता है, एक अस्सी भी, अगर एक्चुअल फीस का बात करें क्या होगा ना, आपका b.ed अगर आप कर लेते हैं तो आपके लिए दरवाजा बंद है वन टू फाइव का। सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया वहां पे ये बोला गया कि अब सिर्फ। नमस्कार दोस्तों, Anand study online channel में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आपको हम डिटेल में समझाने वाले हैं, जितने भी नए छात्र या छात्राएं हैं, अगर आप लोग का मन कर रहा है d.el.ed और b.ed करने का तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना ही पड़ेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि आजकल बहुत ज्यादा क्रेज बढ़ चुका है सरकारी शिक्षक बनने का, यानी कि बिहार में अगर आप बात करते हैं तो सरकारी टीचर बनने का सबका मन कर रहा है। तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया हो सकता है और कौन आपके लिए बेस्ट होगा, आप अगर लड़का हैं चाहे लड़की हैं तो सबका क्राइटेरिया अलग अलग होता है, किसका क्या चॉइस है और क्या आपका योग्यता है उसी अनुसार से आप सरकारी शिक्षक बन सकते हैं या आप d.el.ed और b.ed भी कर सकते हैं। इसके बाद ही आपका सब चीज का दरवाजा खुलेगा। सबसे पहला सीढ़ी अगर सरकारी शिक्षक बनने का कोई है तो या तो d.el.ed है या b.ed है, लेकिन किसके लिए है वो हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि किस प्रकार का कोर्स है। अगर हम d.el.ed का बात करें या b.ed का बात करें, ये एक प्रकार का जो है प्रोफेशनल कोर्स है, ठीक है, ये टेक्निकल कोर्स नहीं है, आपका प्रोफेशनल कोर्स है, जो कि आप यहाँ पे शिक्षक बनने का आप अपना डिग्री पूरा कर सकते हैं, यहां से आप शिक्षक बनने योग्य हो सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार का कोर्स है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि d.el.ed अगर आप करना चाहते हैं तो इंटर के बाद आप दो साल का कोर्स कर सकते हैं। इंटर के बाद मतलब कि ट्वेल्थ अगर आप पास हैं तो आप योग्य हैं d.el.ed करने के लिए। किसके लिए? d.el.ed करने के लिए। लेकिन अगर आप इंटर भी कर लिए हैं, मतलब कि ट्वेल्थ भी पास हैं और ग्रेजुएशन भी कर लिए हैं, तो आप ये भी दो साल का कोर्स कर सकते हैं। कौन सा? b.ed का। तो कोई एक ही कोई भी करता है, आप या तो इंटर पास कर चुके होंगे, अगर आप मैट्रिक में हैं तो अभी किसी भी योग्य आप नहीं हैं, इंटर पहले कर लीजिए तो आप d.el.ed कर लीजिएगा। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और ग्रेजुएशन भी साथ में हो गया है तो आप लोग के लिए b.ed है। लेकिन कुछ लोग का यह भी मानना है कि हम ग्रेजुएशन पास भी हैं फिर भी हम d.el.ed कर लेंगे तो क्या फायदा होगा? हो सकता है, किस रूप में होगा हम बताएंगे। अगर आप इंटर कर चुके हैं उसके बाद भी अगर आप चाहते हैं साथ में ग्रेजुएशन भी हो जाए और आपका b.ed भी हो जाए, उसका भी व्यवस्था है, उस पर भी चर्चा करेंगे। तो ये सभी चीज का जो निचोड़ होगा, केंद्र बिंदु होगा, वो सब चीज आपको अंतिम में ये समझ में आया कि आपको क्या करना चाहिए। अब इस वीडियो को बहुत सारे लोग देख रहे होंगे, आप या तो लड़के होंगे या लड़की होंगे और भारत के अन्य कोने से भी देख रहे होंगे, तो सबको ये समझ में आ जाएगा कि मेरे लिए क्या बेस्ट है, क्या अच्छा है, क्या खराब है। आपको बुक भी बताएंगे और भी आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए दोनों जो है ना दो साल का कोर्स है और प्रोफेशनल कोर्स है, यहाँ से आप शिक्षक बन सकते हैं। दो साल का दोनों कोर्स है। ये कोर्स करने के लिए आपको ग्रेजुएशन पास करना पड़ेगा और ये कोर्स करने के लिए आपको इंटर पास यानी ट्वेल्थ पास करना पड़ेगा।
अब सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया, उसी के बाद तो बवाल हो गया, उसी के बाद तो ये सबका इंटरेस्ट हो गया कि कैसे हम इसको निकालें, मतलब इंटरेस्ट कैसे बढ़ा है इसमें। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और जो शिक्षक का बहाली जो परमानेंट हो गया और बी पी एस सी के थ्रू जो लिया जाने लगा और परमानेंट शिक्षक का बहाली, उसके बाद सैलरी अच्छा खासा मतलब पैंतीस हजार, चालीस हजार, चौवालीस हजार, छियालीस हजार जो सैलरी मिलने लगा, इसके कारण टीचर आज ब्रांड हो चुका है। जनरल कंपटीशन एक जरिया था जहां पे आप अन्य वैकेंसी का तैयारी करते थे, लेकिन अब एक और जरिया आप लोग को मिल गया कि बीए b.ed या d.el.ed अगर कर लिए हैं तो एक और सरकारी नौकरी का मेरे पास दरवाजा खुल चुका है, वहां पे जाकर के हम सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। ये भी एक ब्रांड है, इसी प्रकार का है। तो इसके बारे में नॉलेज तो आपको लेना ही पड़ेगा ना। तो होगा क्या कि वन टू फाइव का अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इंटर के बाद d.el.ed करेंगे तो वन टू फाइव का जितना भी मतलब निकलेगा वैकेंसी बी पी एस सी के थ्रू, तो वो आप भर पाएंगे, शिक्षक बन पाएंगे वन टू फाइव के लिए। मतलब पहला को आपको पढ़ाना पड़ेगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इतना तक के बच्चों को। अब वन टू फाइव के कौन से लोग आपसे पढ़ेंगे, तो बच्चे ही पढ़ेंगे, उसको आप पढ़ा सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कर लिए हैं या आप इंटर के बाद d.el.ed कर लिए, उसके बाद आप ग्रेजुएशन किए हैं, तो आप लोग के लिए सिक्स टू एट का भी दरवाजा खुलता है। मतलब छठा को भी आप पढ़ा सकते हैं, सातवें को भी पढ़ा सकते हैं, आठवें को भी पढ़ा सकते हैं, ठीक है। इतना क्लास तक आप लोग कर सकते हैं अगर ग्रेजुएशन कर लिए हैं तब। अब देखिए यहाँ पे दो प्रकार हैं, एक होगा कि आप इंटर भी कर लिए हैं, मतलब ट्वेल्थ भी किए हैं और ग्रेजुएशन किए हैं, उसके बाद d.el.ed किए हैं, फिर भी आपके पास ये मौका है। अगर आप ट्वेल्थ किए हैं, उसके बाद d.el.ed कर लिए हैं, उसके बाद ग्रेजुएशन किए हैं, फिर भी आपके पास मौका है कि सिक्स टू एट को आप पढ़ा सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हो रहा। अब यही चीज को हम समझते हैं b.ed में आकर के, ठीक है। तो ये हो गया आपका ग्रेजुएशन के बाद का कोर्स दो साल का। यहाँ पे क्या होगा ना, आपका b.ed अगर आप कर लेते हैं तो आपके लिए दरवाजा बंद है वन टू फाइव का। सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया वहां पे ये बोला गया कि अब सिर्फ, पहले क्या था ना कि b.ed वाले भी वन टू फाइव भरते थे, लेकिन अब क्या है कि सिर्फ और सिर्फ जो d.el.ed किए हैं वही वन टू फाइव भर सकते हैं, और साथ में ग्रेजुएशन कर लिए तो सिक्स टू एट भी डाल सकते हैं। अब d.el.ed वाले क्या नहीं डाल सकते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे आप लोग नाइन टू टेन नहीं डाल सकते हैं, इलेवन ट्वेल्व वो नहीं डाल सकते, मतलब इसका शिक्षक वो कभी नहीं बन सकते हैं अगर d.el.ed किए हुए हैं तो। और b.ed वाले के लिए क्या कहा गया, b.ed जो लोग कर चुके हैं वो क्या करेंगे, वो सिर्फ सिक्स टू एट मतलब सिक्स टू टेन का और इलेवन ट्वेल्व तब जब पी जी कर चुके हैं तो, मतलब कि सिक्स टू टेन का शिक्षक वो बन सकते हैं, वन टू फाइव वाला में वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं, मतलब उसका शिक्षक वो नहीं बन पाएंगे b.ed वाले का। तो सेपरेट कर दिया गया, मतलब वन टू फाइव d.el.ed के लिए और फाइव टू टेन मतलब सिक्स टू टेन हो गया आपका b.ed के लिए, ये हो गया। लेकिन यहाँ पे फिर भी थोड़ा सा चांस आप लोग का बनता है कि आप लोग क्या करेंगे, आपके पास डिग्री क्या होना चाहिए। देखिए ना यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम आपका दोनों में लिया जाएगा, मतलब कि अगर आप d.el.ed करना चाहते हैं फिर भी एंट्रेंस एग्जाम और b.ed करना चाहते हैं फिर भी एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा। अब एंट्रेंस एग्जाम सबसे पहला सीढ़ी होगा, मतलब b.ed करना चाहेंगे तो एंट्रेंस एग्जाम लेगा, इसके बाद आपका b.ed कॉलेज में एडमिशन होगा, वो प्राइवेट में भी हो सकता है सरकारी में भी हो सकता है। उसके बाद दो साल का आप कोर्स करेंगे, वहां से आपको डिग्री मिलेगा कि आप b.ed कर चुके हैं या d.el.ed कर चुके हैं।
उसके बाद आप सीटेट या स्टेट क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद जाकर के आप बी पी एस सी के एग्जाम में बैठेंगे वन टू फाइव का या सिक्स टू टेन का या इलेवन ट्वेल्व का। ये तो समझ गए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कितना परसेंट रहना पड़ेगा। तो पचास परसेंट मतलब इंटर में पचास परसेंट से ज्यादा मार्क्स है अगर आपका, कम से कम पचास परसेंट मार्क्स है जनरल ओ बी सी में, तब आप एंट्रेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल होंगे, मतलब d.el.ed करने के लिए एलिजिबल होंगे जिसका एंट्रेंस एग्जाम निकलेगा। और पैंतालीस परसेंट एस सी एस टी है आप, फिर भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। मतलब पचास परसेंट चाहिए, पचास परसेंट या उससे ज्यादा जनरल ओ बी सी को, ई डब्ल्यू एस को भी, और पैंतालीस परसेंट एस सी एस टी वाले कर सकते हैं, d.el.ed कर सकते हैं, ठीक है। इसका एंट्रेंस एग्जाम आप दे सकते हैं, एंट्रेंस का फॉर्म आप भर सकते हैं। और b.ed में देखेंगे पचास परसेंट से ज्यादा रहना चाहिए ग्रेजुएशन में, तब आप जाकर b.ed कर सकते हैं। ये बेसिक जानकारी था जो आपको दिए। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, जो कि फॉर्म तो निकला भी हुआ, d.el.ed का भी निकला हुआ फॉर्म, आप लोग भर भी सकते हैं। सिक्स टू टेन इसके लिए और भी वीडियो हम बना चुके हैं, बहुत सारा वीडियो आएगा, आप लोग जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा कुछ लोगों में जो आपके नजदीकी होंगे, जिनको पता नहीं होगा d.el.ed और b.ed क्या होता है, कैसे होता है, उनको समझ में आ जाएगा। अब देखिए वन टू फाइव का तो काम खत्म हो जाएगा यहाँ पे d.el.ed करने के बाद, और साथ में ग्रेजुएशन कर लिए तो सिक्स टू एट भी डालिएगा, जो कि कम लोग कर पाते हैं। अब सिक्स टू टेन का बात अगर आता है तो अगर इसका गवर्नमेंट टीचर आप बनना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं b.ed. अच्छा, b.ed किए होंगे कब? जब आप ग्रेजुएशन किए होंगे तब, ग्रेजुएशन के बाद b.ed होता है, तो ग्रेजुएशन कर लिए उसके बाद b.ed किए। अगर उसके बाद आप पी जी किए हुए हैं, ठीक है, b.ed करने से पहले अगर आप पी जी किए हुए हैं या b.ed करने के बाद अगर आप पी जी किए हुए हैं, तो इलेवन ट्वेल्व का जो टीचर बनता है लोग, वो आप भी बन सकते हैं, ठीक है, आप भी बन सकते हैं। इसका वैकेंसी निकलेगा और इसको पास करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाकर के आप इलेवन ट्वेल्व का टीचर बन सकते हैं, तब जब आप पी जी किए होंगे तब। और सिर्फ आप ग्रेजुएशन पर b.ed किए हुए हैं तो आप लोग सिक्स टू टेन का टीचर यहाँ पे बन सकते हैं। अब सबसे बड़ा बात जानते हैं यहाँ पे क्या आता है, कंफ्यूजन क्या आता है। सबको ये लगता है कि एग्जाम्पल आपको हम देते हैं, आप सिपाही बनना पसंद करेंगे कि डी एस पी बनना पसंद करेंगे? आपको अगर दिया जाए सिर्फ तो सब बोलेगा हम डी एस पी बनेंगे, एस पी बनेंगे, क्यों नहीं बनेंगे। लेकिन बोला जाए कि क्या उसका एग्जाम निकालना तुम पसंद करेगा, हो जाएगा तुमसे, तो बोलेगा कि मेरे से एग्जाम नहीं निकलेगा, एग्जाम तो मेरा कांस्टेबल और निकलेगा। तो वही चीज है यहाँ पे, हम आप लोग ये सोच रहे हैं कि सिक्स टू टेन का शिक्षक बन जाएंगे ना तो बहुत सैलरी मिलेगा, इलेवन ट्वेल्व का बन जाएंगे ना तो छियालीस से अड़तालीस हजार मिलेगा, इतना सैलरी मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। योग्यता है आप में? योग्यता अगर नहीं है तो कैसे बन जाइएगा ये? क्योंकि यहाँ पे जो आपका एग्जाम लिया जाएगा बी पी एस सी के थ्रू, वहां पे आपके ऑनर्स पेपर जो ग्रेजुएशन में है आपका, जो पी जी में है, उससे मिला के क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब बिहार में तो हालत आप जानते हैं कि कितना लोग पढ़ते हैं अपने ऑनर्स को। अब हिस्ट्री ऑनर्स है आपका तो हिस्ट्री से अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैथ ऑनर्स है तो मैथ से पूछा जाएगा, ठीक है। इलेवन ट्वेल्व भरिएगा तो और कड़ा क्वेश्चन, मतलब ज्यादा क्वेश्चन आपके ऑनर्स से ही, और आपको वही विषय भी पढ़ाना पड़ेगा इलेवन ट्वेल्व में जाकर के जिससे आप ऑनर्स किए हुए हैं। अब सोचिए वो आपसे संभल पाएगा? अब कोई लड़की होगी, घर बैठे बैठे वो d.el.ed या b.ed कर ली होगी, अब उसको इलेवन ट्वेल्व का शिक्षक बना दिया जाएगा, बन ही नहीं पाएगी। सबसे पहले तो एग्जाम ही क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। तो सिर्फ मन से चाहना कि हम बन जाएंगे, इलेवन ट्वेल्व का शिक्षक बनेंगे तो बहुत अच्छा है, ये अच्छा बात है नहीं है। योग्यता आपका क्या है, आपका रुचि क्या है, आप में टैलेंट क्या है, यानी कि आप इसके एग्जाम को निकाल पाएंगे तब बन जाइए इलेवन ट्वेल्व। अगर आप पढ़ने में थोड़ा सा कमजोर हैं, इसीलिए हम लिखे हैं यहाँ पे देखिए, पढ़ने में कमजोर जो भी लोग हैं उनको d.el.ed करना चाहिए, क्योंकि वन टू फाइव में ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेगा, इजी क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि आपको पता है ना कि वन टू फाइव के बच्चों को पढ़ाना कितना हार्ड होगा, कितना चीज आप उसको पढ़ाइएगा। नॉर्मल जोड़ घटाओ मैथ कुछ भी सब्जेक्ट दे देगा आप इसको पढ़ा दीजिएगा, लेकिन वही सब्जेक्ट अगर इलेवन ट्वेल्व में आपको मिल जाएगा पढ़ाने के लड़का को तो पढ़ा दीजिएगा, नहीं पढ़ा पाइएगा, दिक्कत होगा, क्योंकि यहाँ से एग्जाम भी जो बी पी एस सी के थ्रू लिया जाएगा उसमें भी आपको हार्ड क्वेश्चन दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप आप हायर रैंक के टीचर बन रहे हैं, क्या लिखा हुआ क्वालिटी टीचर आप बन रहे हैं, तो आपको नॉलेज तो होना चाहिए। तो नॉलेज अगर है, पढ़ने का रुचि है, पढ़ना जानते हैं, कर सकते हैं, तब तो आपके लिए ठीक है, नहीं कर सकते तो फिर दिक्कत हो जाएगा। और दिक्कत यहाँ पे सबसे ज्यादा हो जाएगा कि आप ये सोच करके कि हमको सैलरी ज्यादा चाहिए, नाइन टू टेन का शिक्षक बनेंगे हम, चौवालीस से पैंतालीस हजार रुपये हमको चाहिए, तो आप b.ed कर लीजिएगा, और b.ed करने के बाद आपसे एग्जाम ही नहीं निकलेगा बी पी एस सी वाला, तब कहाँ के रहिएगा आप, ये सोचिए। तो इसीलिए एग्जाम भी निकल जाए और वैसा कोर्स भी हम कर लें, वो अगर कमजोर छात्र हैं तो d.el.ed आपको करना चाहिए, चाहे आप पी जी ही क्यों ना कर लिए हैं, आप ग्रेजुएशन ही क्यों ना कर लिए हैं, आप इंटर ही पास क्यों ना हो, तो आपके लिए d.el.ed है, वन टू फाइव का शिक्षक बनिए आराम से। और यहाँ पे ये भी फायदा है d.el.ed करने में कि आपको वैकेंसी ज्यादा मिलेगा, मतलब ज्यादा का अर्थ मतलब कि क्वांटिटी ऑफ वैकेंसी ज्यादा होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि प्राइमरी स्कूल हर जगह पे अवेलेबल होता है और ज्यादा होता है, है ना। जैसे प्राथमिक स्कूल जो होता है हर गांव में हर जगह पे अवेलेबल होता है, तो ज्यादा स्कूल है तो टीचर का संख्या भी ज्यादा होगा, तो टीचर का संख्या ज्यादा तो वैकेंसी भी ज्यादा निकलना पड़ेगा। इस कारण से आप देखेंगे कि इसमें वैकेंसी ज्यादा निकलेगा और इसमें वैकेंसी भी थोड़ा सा कम निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे हाई स्कूल में आप बनेंगे टीचर, ठीक है। तो ये भी अंतर थोड़ा सा जाता है। तो ये सब अंतर को आप लोग नोट करते चलिए, या इस वीडियो को आपको दोबारा देखना पड़ेगा ये सभी चीज को फिर से समझने के लिए, बशर्ते कि हम अच्छे से समझा रहे हैं इसलिए क्योंकि आप समझिए, हम जानते हैं इस वीडियो को देखने वाले मैक्सिमम लोग नब्बे परसेंट लोग नए होंगे जो चाहते होंगे कि एक अच्छा मार्गदर्शन हमको मिले ताकि हम d.el.ed करें कि b.ed करें, कौन सा मेरे लिए अच्छा होगा, क्या पूछा जाएगा। अभी आ रहे हैं हम कि कितना पैसा आपको d.el.ed में लगेगा, कितना पैसा आपको b.ed में लगेगा, वो सभी बता रहे हैं। तो इस चीज को एक बार फिर आपसे देखिएगा, ठीक है। और दो बुक आपको हम बताते हैं जो आप d.el.ed करें या b.ed करें, एंट्रेंस एग्जाम से लेकर के बी पी एस सी के एग्जाम तक आपका काम करेगा, वो बुक आपके पास होना ही चाहिए। अभी इसको परचेज करिए क्योंकि इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे चुके हैं। ये सामान्य ज्ञान का जीके जीएस का बुक है, ये आपके पास होना चाहिए। ये बुक है ऐसा जहां पे आपको कॉन्सेप्ट पूरा, मतलब जीके क्वेश्चन दोनों में आएगा, पूछा जाएगा एंट्रेंस एग्जाम में भी और आगे भी काम आएगा। और एक आपका हिंदी का है, ठीक है, वस्तुनिष्ठ समान हिंदी, दोनों पूजा पब्लिकेशन का बुक है, बेस्ट बुक है मेरी तरफ से। आपके d.el.ed या b.ed कुछ भी आप करेंगे आपको काम आएगा, या जनरल कंपटीशन के एग्जाम में भी ये काम आता है, इसलिए हम हमेशा आपको सजेस्ट करते हैं। ये दोनों का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखे हैं ताकि आपको कभी भी दिक्कत ना आए। एक संपूर्ण वीडियो ये हो जाएगा जहां पे आपको हर चीज मिल जाएगा, ज्यादा जगह पे जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा और सटीक नॉलेज आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके लिए लाइक भी आपको करना पड़ेगा, सब्सक्राइब भी और शेयर भी, इतना तो कर ही दिए होंगे। और ये दोनों बुक का लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे रखे हैं। ये जीके जीएस का एक बेहतरीन बुक है जहां पे पूरा कॉन्सेप्ट आपको दिया गया है पढ़ने के लिए। जीके से क्वेश्चन आएगा, आप चाहे b.ed करिए चाहे d.el.ed करिए, एंट्रेंस एग्जाम में ही पूछा जाएगा। हिंदी का भी क्वेश्चन आएगा। तो दोनों बुक है, दोनों को पढ़िए और अपना स्कोर हाई रखिए, कॉन्सेप्ट भी बना के रखिए ताकि कभी भी दिक्कत ना आए, ठीक है। ये समझ गए, उसका लिंक चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सबसे इंटरेस्टिंग वे में।
अभी तक आपको अच्छा समझा दिया हम, समझ में भी आ गया होगा। एंट्रेंस एग्जाम इसमें भी देना होगा और ये भी दो साल का कोर्स है, आपको पता है। अब बात करते हैं कितना पैसा b.ed में, कितना पैसा d.el.ed में, कितना पैसा, और भी बहुत सारा बात हम करेंगे कि कमजोर छात्र हैं या नहीं कुछ जानते हैं करना, तो आपके लिए सबसे आसान क्या रहेगा, है ना, यही बताएंगे। आइए बात, बात करते हैं। और इसमें एक बात और है कि सत्रह साल कम से कम उम्र हो गया है तो आप d.el.ed कर सकते हैं। सत्रह साल उम्र हो गया तो d.el.ed कर सकते हैं, अपीयरिंग में भी कर सकते हैं, मतलब कि दो हज़ार चौबीस में जो देने वाले हैं इंटर, वो भी d.el.ed का फॉर्म भर सकते हैं, एंट्रेंस दे सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं। इसके लिए हम अनदर वीडियो में बात किए हैं या और भी वीडियो आएगा उस पर बात करेंगे, बस जुड़े रहते हैं तो हर चीज आपको मिलते रहता है। अब कोर्स का फी कितना है, अगर हम d.el.ed करना चाहते हैं तो कोर्स का फी कितना होगा, मेरा कितना रुपया लगेगा करने में। देखिए अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करना चाहते हैं d.el.ed तो आपको डेढ़ लाख रुपया कम से कम रखना ही पड़ेगा अपने पास। अब एक लाख चालीस हजार रुपया लग जाए, एक लाख पैंतालीस हजार लग जाए, और खूब आपका पहुंच है तो एक तीस हजार लग एक एक लाख तीस हजार रुपया लग जाए, ये अलग बात है। लगभग आपको डेढ़ लाख रुपया यहाँ पे लग जाएगा करने में। अगर आप एक्चुअल फीस का बात करेंगे, जो फीस कितना है तो एक लाख बीस हजार रुपया, लेकिन प्राइवेट कॉलेज है उसको खुद भी खर्चा आता है तो पच्चीस हजार, बीस हजार, तीस हजार रुपया एक्स्ट्रा आपसे लेता है, जो कि लगभग आपको डेढ़ लाख रुपया लग जाएगा। यहीं पे अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से आप करते हैं, मतलब सरकारी कॉलेज से करते हैं, तो आपको बीस हजार का खर्चा आएगा और लड़कों को बीस हजार का आएगा। लड़की करेगी तो उसको सत्रह हजार रुपया लगेगा, तीन हजार रुपया लौटा दिया जाएगा। लेगा तो बीस हजार लेकिन तीन हजार बाद में लौटा देगा। और ये कोई भी फीस आपको एक बार में नहीं मांगा जाएगा, इंस्टॉलमेंट करके, मतलब डेढ़ लाख है तो पचहत्तर हजार एक बार मांग लिया, फिर जो पचहत्तर बचा उसमें से तीस तीस करके, तीस पैंतालीस करके आपसे मांग लिया, एक बार में नहीं मांगा जाएगा। वो आप जिस भी तरह से आप सहूलियत रखेंगे वैसा आपको वहां पे पे करना पड़ेगा। पैसा दो साल का लिया जाएगा, पचास पचास परसेंट करके, या और भी बांटा जाएगा इसको, इस तरह से पैसा इंस्टॉलमेंट पर लिया जाता है, ठीक है। ये समझ गए आप किसके लिए, d.el.ed के लिए। गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का संभावना इसमें ज्यादा होता है, क्यों? गवर्नमेंट कॉलेज बहुत ज्यादा है d.el.ed में, b.ed में कम है। यहाँ पे अच्छा अगर नंबर आप एंट्रेंस एग्जाम में ले आते हैं, इसका सिलेबस हम सब चीज बता चुके हैं, उसका लिंक हम देंगे, इसका सिलेबस कैसे तैयार करना है, कौन सा बुक पढ़ना है, कैसे वो पूरा होगा, क्या क्या दिया गया है, वो सब चीज बता दिए है, ठीक है। उसका लिंक हम देंगे अंतिम, वो देखिएगा। अब बात करते हैं वन टू फाइव का टीचर का सैलरी कितना होता है, ये समझ गए। अच्छा सैलरी से पहले आपको ये बताते हैं इसका भी कोर्स फी, कोर्स फीस का क्या होगा अगर आप b.ed कर रहे हैं तो दो साल का b.ed होगा। प्राइवेट कॉलेज आपसे मांगेगा दो लाख रुपया, अब दो लाख दस हजार भी मांग सकता है, एक नब्बे भी मांग सकता है, एक अस्सी भी। अगर एक्चुअल फीस का बात करेंगे तो डेढ़ लाख रुपया है। प्राइवेट का एक्चुअल फीस का बात डेढ़ लाख रुपया, लेकिन ये ज्यादा मांगता है अपना मेंटेनेंस के लिए। इसमें सुविधा क्या मिलता है, तो क्लास नहीं भी आप कर सकते हैं, आपको बैग फ्री दे देगा, आपको नोट्स फ्री दे देगा, आपको किताब फ्री दे देगा, है ना, बहुत सारा चीज, ड्रेस फ्री दे देगा। तो ये सब करता है थोड़ा सा। प्राइवेट कॉलेज है तो आप जानते ही हैं, दो लाख रुपए आपको लेकर के चलना पड़ेगा अगर आप b.ed कर रहे हैं। अगर लड़की है चाहे लड़के हैं कोई भी है तब आपको लग जाएगा, ठीक है। और गवर्नमेंट कॉलेज जो है यहाँ पे सरकारी कॉलेज से करेंगे तो तीस से पैंतीस हजार का खर्चा आपको आएगा दो साल का। डिग्री में कोई भी अंतर नहीं, आप सरकारी से कर रहे हैं प्राइवेट से कर रहे हैं, डिग्री में कोई अंतर नहीं।
कुछ भी अंतर नहीं होगा। सीटेट एस्टेट आप कर सकते हैं, उसका बी पी एस सी का आप एग्जाम दे सकते हैं, कोई भी कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। ये चीज समझ गए। अब आइए सैलरी बताते हैं। आप लोग का तो यही सबसे ज्यादा मन होगा कि सैलरी बताइए, लेकिन सैलरी से भी ज्यादा कुछ महत्वपूर्ण है, उसको भी आप लोग जरूर सुनिएगा। वन टू फाइव का अगर आप टीचर बनते हैं तो इसका बेसिक पे है पच्चीस हजार रुपया। बेसिक पे होता है जो कि एकदम बेसिक जोड़ करके दिया जाता है। उसके बाद आपका एच आर ए जुड़ता है, मतलब हाउस रेंट अलाउंस जुड़ता है, आपका डी ए जुड़ता है, वो सब जुट करके अगर हम पूरा ओवरऑल बात करेंगे तो लगभग आपके हाथ में, अभी बहुत सारे लोग ज्वाइन किए हैं d.el.ed वाले जो हैं टीचर में ज्वाइन किए हैं, तो उससे पूछे भी, तो पैंतीस हजार रुपया आपको मिल जाएगा d.el.ed, यानी वन टू फाइव का शिक्षक आप बनिएगा तब पैंतीस हजार रुपया, लड़की या लड़का कहीं भी आप। और ये थोड़ा सा बढ़ घट सकता है इसलिए क्योंकि अगर आप ग्रामीण इलाके में आपको दिया जाता है टीचर बनने के लिए ग्रामीण क्षेत्र में तो थोड़ा सा कम सैलरी, और आपको शहरी में दिया जाता है तो थोड़ा सा ज्यादा, मतलब एक दो हजार का अंतर आएगा क्योंकि वहां खर्चा ज्यादा है तो डी ए थोड़ा सा बन जाता है, ठीक है। ये चीज आपको गौर करना पड़ेगा। तो लगभग पैंतीस हजार रुपये आपको सैलरी स्टार्ट हो जाएगा वन टू फाइव के शिक्षक के लिए, मतलब बच्चा को पढ़ाइएगा पैंतीस हजार रुपये आराम से कमाइएगा, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा। सिक्स टू एट का अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, सिक्स टू एट का कैसे बनिएगा, तो अगर आप इंटर के बाद d.el.ed कर लिए और d.el.ed के d.el.ed के बाद अगर आप ग्रेजुएशन पास कर लिए हैं तो आप सिक्स टू एट भी डाल सकते हैं, या आप ग्रेजुएशन करने के बाद d.el.ed किए हैं फिर भी, मतलब अगर आपके पास ग्रेजुएशन का डिग्री है तो आप आराम से क्या करेंगे, सिक्स टू एट का भी फॉर्म भर सकते हैं, सिक्स टू एट का भी बन सकते हैं। सिक्स टू एट का अगर आप टीचर बनिएगा तो चालीस से बयालीस हजार रुपये आपका सैलरी हो जाएगा। आप सोचिए कि बी पी एस सी के थ्रू जो एग्जाम हो रहा है ना, उसमें आपको एक ब्रांड के तरह दिखाया गया, मतलब टीचर अब एक ब्रांड हो गया, अब नॉर्मल आदमी नहीं रहा। पहले टीचर का उतना महत्व नहीं था जितना अभी है, ठीक है। इसमें क्या है, चालीस से बयालीस हजार रुपये आपको दिया जाएगा। और आपको बताया कि पढ़ने में जो ज्यादा कमजोर है, मतलब उतना मेंटेनेंस नहीं कर पाएंगे, अच्छा किसको नहीं लगता, आपको बोले ना कि आप सिपाही बनिएगा कि डी एस पी बनिएगा, डी एस पी बनेंगे, लेकिन क्या उसके आप एग्जाम को निकालिएगा, पीटी मेंस निकालिएगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होता है उसको निकालिएगा, तो कहेगा नहीं हमको सिपाही बना दीजिए, इसका पेपर हम निकाल सकते हैं। वही बात है d.el.ed और b.ed में भी, अगर आप योग्य हैं, आप अच्छे पढ़े लिखे हैं, पढ़ लिख रहे हैं, कर सकते हैं, तो आप b.ed करिए, उसके बाद सिक्स टू एट का, नाइन टेन का, इलेवन ट्वेल्व का टीचर बनिए। या आप थोड़ा सा कमजोर हैं, मतलब लड़की हैं, घर से बाहर नहीं जाते हैं नॉर्मल, तो आप d.el.ed करके वन टू फाइव का शिक्षक बनिए ना, पैंतीस हजार रुपया कम है, चालीस हजार बयालीस हजार रुपया कम है अगर ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो ये भी बहुत ज्यादा है। तो ये तो आपको सोचना पड़ेगा अपने अनुसार कि आपका क्षमता क्या है, आप कितना पढ़े लिखे हैं, क्या आप एक्सेप्ट कर सकते हैं, कितना आप सह सकते हैं, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद देखेंगे इसमें वैकेंसी ज्यादा आएगा बता दिए, क्योंकि प्राइमरी स्कूल का संख्या ज्यादा है। अब यहाँ समझ गए। अब आइए थोड़ा सा यहाँ देखते हैं सैलरी, मतलब सिक्स टू एट का सैलरी क्या होगा। सिक्स टू एट यानी कि आप यहाँ भी भर सकते हैं सिक्स टू एट, कैसे, क्योंकि आप ग्रेजुएशन के बाद b.ed किए हैं, ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद b.ed किए हैं तो सिक्स टू एट तो आप भर ही सकते हैं, जहां पे चालीस हजार से बयालीस हजार का सैलरी आपको शुरू होगा शिक्षक बनते हैं तो सिक्स टू एट का, सिक्स सेवन एट का। नाइन टू टेन का अगर बनते हैं तो चौवालीस हजार से पैंतालीस हजार, सब कुछ जोड़ करके बता रहे हैं, इन हैंड सैलरी शुरुआती में बता रहे हैं, ये हर साल बढ़ेगा। ये आप जितना पुराना होइएगा ना तो हर साल दो हजार रुपया तीन हजार रुपया एक्स्ट्रा आपको बनते रहेगा, मतलब दस साल बीस साल बाद तो पैसा का आप, आप सोचिए ही मत कि कितना पैसा आपके पास रहेगा। और ठीक है, व्यवस्था हमेशा चेंज हो रहा है, के के पाठक का रूल कब बदल जाएगा ये भी पता नहीं है, अभी तो बहुत ज्यादा कड़ा है, कब सॉफ्ट हो जाएगा ये भी पता नहीं है। इस कारण से अच्छा जॉब है अभी के मुताबिक, इसलिए हम इस पर वीडियो भी बनाए और आप लोग को ये सब चीज समझाए भी। इससे पहले वीडियो नहीं बनाए थे जब तक इसका कोई फिक्स नहीं था, ठीक है। तो जुड़े रहिएगा, और भी अच्छा अच्छा जानकारी जो आपके लिए होगा ना वो हम लाएंगे, ठीक है।
इलेवन ट्वेल्व का सैलरी क्या होगा, छियालीस हजार से अड़तालीस हजार यहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा इलेवन ट्वेल्व का। लेकिन इलेवन ट्वेल्व का शिक्षक बनने के लिए आपको पीजी तो किए रहना पड़ेगा, पोस्ट ग्रेजुएशन आपको किए रहना पड़ेगा, तब जाकर के आप ग्यारह बारह का शिक्षक बन सकते हैं। और छियालीस से अड़तालीस हजार रुपया, पचास हजार रुपया तक भी आप कमा सकते हैं, क्योंकि आप हाई क्वालिटी के शिक्षक होगा। इससे आगे क्या जाएंगे आप, ठीक है। इलेवन ट्वेल्व को पढ़ा रहे हैं, इसको पढ़ाने का क्षमता भी होना चाहिए। आपको पता होगा कि इलेवन ट्वेल्व में आपको कौन टीचर पढ़ाता था, क्वालिटी रहना चाहिए, उसको जानना चाहिए। पढ़ा रहे हैं आप, जो सामने में बैठा वो कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो उतना क्वालिटी है तब आप d.el.ed करके पीजी करके इलेवन ट्वेल्व के लिए अप्लाई करिए, भरिए, बनिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें वैकेंसी थोड़ा सा कम आएगा, वैकेंसी का यानी क्वांटिटी, क्वांटिटी थोड़ा सा कम आएगा, इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपका क्या होगा कि हाई स्कूल थोड़ा सा कम ही है, इसके मुताबिक तो कम ही है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं कि ये होगा क्वालिटी टीचर आपका। ये एक सवाल जो आपका अंतिम में होगा, क्या हम कहीं से भी d.el.ed या b.ed कर सकते हैं? तो आप जरूर कर सकते हैं, बिहार में रह करके, यूपी से या आप एमपी से कहीं से भी कर सकते हैं और सबका मान्य उतना ही होगा। उसके बाद आपको सीटेट या स्टेट क्वालिफाई करके उसके बाद बीपीएससी का आपको एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप कहीं से भी कर सकते हैं, बिहार वाले भी, यूपी वाले भी, कोई भी कर सकता है, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा ये एक हम नाम लिए थे इंटीग्रेटेड आपका b.ed का, जो कि चार साल में आपका ग्रेजुएशन भी हो जाता है और आपका क्या होता है b.ed भी होता है, लेकिन उसका खर्चा बहुत ज्यादा है और वो कोर्स सभी जगह अवेलेबल नहीं है, मतलब हर कॉलेज में अवेलेबल नहीं है। एक देखेंगे अपना दरभंगा में है जहां पे कुछ कॉलेज है, उसके बाद गया में कुछ कॉलेज है, तो वहां पे करने आप अगर हैं वहां पे नजदीकी है तो आप कर सकते हैं। मतलब कि आपका साथ में चार साल का कोर्स होगा जिसमें आपका b.ed भी हो जाएगा और ग्रेजुएशन भी हो जाएगा, ये दोनों कोर्स साथ में किया जाएगा। इसके लिए अधिक अगर और भी वीडियोस पे मतलब एक लंबा वीडियो बनेगा जिसमें आपको पूरा जानकारी देंगे, उसके नीचे कमेंट आप कर सकते हैं, अगर जरूरत है तो हम बना देंगे, ठीक है। और हम उम्मीद करते हैं कि मैक्सिमम लोग का डाउट b.ed और d.el.ed से संबंधित दूर हो चुका होगा और आप ये जरूर कंफर्म हो चुके होंगे कि हमको क्या करना चाहिए, क्योंकि d.el.ed और b.ed एक कोर्स है जो कि आप अपने क्षमता के अनुसार कर सकते हैं। आप किस योग्य हैं आपको खुद पता होगा, आप खुद में जांचिए, आपको पूरा क्राइटेरिया हम बता दिए कहाँ क्या है कितना है, चाहिए तो सब कुछ, लेकिन है हम इसके बराबर तो यही भरेंगे ज्यादा अच्छा है, ये बनने से फायदा नहीं होगा, ठीक है। अगर इसके योग्य है तो यही भरने से फायदा है, ये करने से कोई फायदा नहीं होगा। ये सब चीज का डिस्क्रिप्शन हम पूरे वीडियो में कर दिए। इस वीडियो को आप एक बार फिर देखिए, पूरा नॉलेज आपका फिर से रिवाइज हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। आप लड़की हैं चाहे लड़के हैं, कोई भी कंफ्यूजन आपको होता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, उस पर अगर होगा ज्यादा कमेंट तो हम फिर एक वीडियो ला देंगे जो कि आपका पूरा डाउट खत्म कर देगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको सब कुछ अच्छे ढंग से समझ में आ चुका होगा। जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।